साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? Anti Corruption मैटर में demand का महत्वपूर्ण योगदान है आपके केस की जीत में और आपके केस की हार में। एक्चुअली होता है क्या है कि हम पूरा का पूरा केस तो consider कर लेते हैं, पर demand वाले पार्ट को हम consider करना भूल जाते हैं। इसमें हमारी गलती नहीं है, हमें कोई सिखाता नहीं है या बताता नहीं है कि demand पर हमें कैसे काम करना है। और इतना आसान केस आप इतना कॉम्प्लिकेट कर लेते हैं, मैं आपको क्या कहूं। इस देश में लोग मर तो रहे हैं कोरोना से, पर रियलिटी मानिएगा कि जितने लोग मर रहे हैं अवसाद से या पैनिक होकर, उनकी संख्या जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। ऐसा ही Anti Corruption मैटर में होता है कि जब आप पर केस लग जाता है तो you got panic, जगह जगह जाकर आप सलाहें लेते हो और कोशिश ये करते हो कि हमको सलाह ज़्यादा मिलेगी तो हमको उतना ही फ़ायदा होगा। एक कहावत है अंग्रेजी के अंदर, too much cook spoil the food. जितना ज़्यादा सलाह लोगे उतना कंफ्यूजन होगा और उतने ही केस को हारने की संभावना आपकी बढ़ गई। पर समझाए कौन आपको, हम गलती करेंगे क्योंकि हम हिंदुस्तानी हैं। खैर अब आते हैं मुद्दे की बात पे कि demand जो है इसका डॉक्यूमेंट जो कनेक्टिंग है वो है कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी और दूसरा है ट्रांसक्रिप्ट, क्योंकि इन दोनों डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा परिवादी और अन्य गवाहान, पर मेन रोल जो है वो होता है परिवादी का। आप लोग क्या करते हो कि सीडी के आते ही उसको पकड़ा रहते हो वकील साहब को, वकील साहब भी सीडी घर ले जाते हैं और उनके बच्चे जो हैं सीडी से खेलते रहते हैं, और अमूमन केसों में यही होता है। जब एविडेंस आपकी है, आपके खिलाफ है, तो उसको घर पर रखने में क्या हर्ज आ रहा है आपको? एविडेंस किसी को भी नहीं देनी है, लिख लो, समझ लो, एविडेंस आपको अपने पास ही रखनी है संभाल के, क्योंकि वो मूल एविडेंस है। ये वो एविडेंस है जिसको Anti Corruption bureau ने इन्वेस्टिगेशन के दौरान क्रिएट किया है और ये स्पष्ट करने का प्रयास किया है कोर्ट को कि ये वही सीडी है, इसमें वही वॉइस फाइल है जिसमें alleged bribe taking, alleged bribe demanding का जो है इंसिडेंट कैद है। इतना महत्वपूर्ण ओरिजिनल डॉक्यूमेंट या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड आपने इतना आसानी से किसी को दे दिया, बड़ी ही हैरानी की बात है। वैसे आप कहते हो हम केस को लड़ने के लिए पैदा हुए हैं, वैसे आप कहते हो हम केस को जीत के रहेंगे, जब इनिशियल लेवल पे यही नहीं पता कि उस सीडी का करना क्या है तो क्या लड़ोगे केस को। तो मैं ये बात आपको इसलिए समझा रहा हूं कि भाई जब आपको डॉक्यूमेंट मिल रहा है और डॉक्यूमेंट अल्टीमेटली आपके डिफेंस में काम आएगा, तो इनिशियल लेवल पर ही डॉक्यूमेंट पर ग्रिप अपना क्यों खो रहे हो। अब करना क्या आपको, ये भी आप समझ लो कि जो ट्रांसक्रिप्ट है और जो सीडी है, इसका एक कंपैरेटिव एनालिसिस करना है खुद से ही। मैं ये नहीं कर रहा हूं किसी एक्सपर्ट के पास जाओ या फॉरेंसिक वाले के पास जाओ, बैठ जाओ खुद ही और सीडी को जो है लैपटॉप में या किसी डेस्कटॉप में जो है इंसर्ट करो और सुनते चलो कि ट्रांसक्रिप्ट में क्या है और सीडी में क्या है। कंपैरेटिव चार्ट बनने से फायदा क्या होगा कि एसीडी का जो फैब्रिकेशन है वो पकड़ में आ जाएगा। कई बार क्या होता है कि कुछ बातें तो सीडी में होती नहीं है, वो चमत्कारी रूप से जो है वो ट्रांसक्रिप्ट में आ रहती है, और जो बातें स्पष्ट होती हैं उसको लिखते हैं अस्पष्ट वार्ता। उससे आपको क्या फायदा मिलने वाला है कि अगर ऐसी छेड़ाछाड़ी की गई है या ऐसी गड़बड़ियां की गई है एसीडी ने, तो वहां पर उस इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को रिलाई ही नहीं किया जाएगा। कई जजमेंट है वो आपके ध्यान में भी है, पर होमवर्क तो करो तभी तो फायदा मिलेगा। तो साथियों अब क्या करना है आपको, जैसा मैंने बताया कि एक कंपैरेटिव चार्ट जो है तैयार करना है, और अगर उसमें खामियां हैं और सीडी में फैब्रिकेशन मिलता है तो इमीडिएटली ये बात कोर्ट को इन्फॉर्म कर दें विदाउट एनी डिले। उससे कोर्ट के सामने ये बात निकल के आ जाएगी भाई एसीडी ने जो है गड़बड़ियां करी है और कहीं ना कहीं मुलजिम को जो है वो नुकसान पहुंचाया है। जब फरियादी पक्ष आएगा, उसके गवाह आएंगे या अन्य गवाह आएंगे जैसे टीएलओ आईओ, जब आप इनसे इस बारे में पूछोगे तो वो उत्तर ही नहीं दे पाएंगे। और खासकर सैंक्शन अथॉरिटी जो बगैर एविडेंस को देखे ही, बगैर सीडी को सुने ही अक्सर अमूमन कई केसों में सैंक्शन तक जारी कर देती है। तो साथियों ये तो है लीगल अपडेट, अगर अवेयर रहोगे तो ही बच पाओगे, अदरवाइज तो ठीक है जो है वो तो हो ही रहा है। तो साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।